नगर के जयस्तंभ चौक में मोटरसाइकिल यात्री बस की चपेट में आने से एक युवक की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। मृतक युवक मनीष पिता नरेश नागरे 19 वर्ष ग्राम बरघाट बोरी थाना लालबर्रा निवासी है। आठ फरवरी को साढ़े तीन बजे करीब यह सड़क दुर्घटना मोटरसाइकिल कार को ओवरटेक करने के दौरान हुई। दुर्घटना में एक अन्य युवक तरुण पिता यमल बिशन 16 वर्ष ग्राम बरघाट बोरी निवासी को भी मामूली चोटें आई।
प्राप्त जानकारी के अनुसार मनीष नागरे के माता पिता खेती किसानी करते हैं। मनीष दो भाई एक बहन है। मनीष नागरे जबलपुर में इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहा था और वह हाल ही में लालबर्रा के ग्राम मानपुर में अपने चाचा के यहाँ पर रह रहा था, जबकि उसका दोस्त तरुण बिशेन कक्षा दसवीं की पढ़ाई कर रहा है। आठ फरवरी को मनीष नागरे अपने दोस्त तरुण बिसेन के साथ मोटरसाइकिल में बालाघाट अपने किसी दोस्त से मोबाइल लेने के लिए आया था और दोनों चार बजे करीब मोटरसाइकिल से ही बालाघाट से अपने गाँव बरघाट बोरी जाने निकले थे। मोटरसाइकिल तरुण बिसेन चला रहा था और मनीष नागरे पीछे बैठा हुआ था। नगर के वारासुनी रोड स्थित जयस्तंभ चौक में वारासुनी की ओर से तेज रफ्तार से आ रही यात्री बस ने मोटरसाइकिल को दाहिने तरफ टक्कर मार दी, जिससे तरुण बिसेन मोटरसाइकिल से छिटक कर गिर गया और मनीष नागरे मोटरसाइकिल से गिरकर बस के पीछे के पहिए में आ गया। मनीष नागरे की बस की चपेट में आने से मौके पर ही मौत हो गई। बताया गया कि घटना के दौरान वहां जाने वाले लोगों ने मनीष नागरे को मौके से उठाकर मोटरसाइकिल से जिला अस्पताल लाया गया, किंतु डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। इस दुर्घटना में तरुण बिसेन को मामूली चोटें आई। जिला अस्पताल पुलिस ने मृतक युवक मनीष नागरे के शव का जिला अस्पताल के फ्रीजर में सुरक्षित रखवा दिया है। कोतवाली पुलिस ने तरुण बिसेन के द्वारा की गई रिपोर्ट पर बस क्रमांक एम पी पचास पी शून्य पाँच सात चार के चालक के विरुद्ध धारा दो सौ उनासी, तीन सौ सैंतीस, तीन सौ चार ए भारत दंड विधान और एक सौ चौरासी मोटर व्हीकल एक्ट के तहत अपराध दर्ज कर विवेचना शुरू की।